नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the khabardar news. इस वक्त हम मौजूद हैं रैगांव उपचुनाव के BJP पार्टी कार्यालय में BHARJUNA, और यहां पर हम कुछ कार्यकर्ताओं से बातचीत कर इस चुनाव के माहौल के बारे में जानने की कोशिश करते हैं।
BHARJUNA.
साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि पिछले एक लंबे अरसे से भारतीय जनता पार्टी यहां पर सत्ता में काबिज रही, यहां भारतीय जनता पार्टी के BJP विधायक रहे और इस बार उन्हीं की मृत्यु उपरांत ये उपचुनाव हो रहा है। तो इस बार जनता का जो रुझान है वो किस तरफ है? स्वागत करते हैं आप सभी का हम द खबरदार न्यूज पर। सबसे पहले आपका परिचय जानना चाहेंगे।
मैं दिनेश प्रसाद पांडे इस क्षेत्र का भाजपा का वरिष्ठ कार्यकर्ता हूँ और इस समय जो है कार्यालय का यहाँ प्रभारी और से लेकर के बूथ का भी मैं काम देख रहा हूँ इस एरिया का, और लंबे समय से इस सेक्टर का मैं काम देखता हूँ और बहुत अच्छी स्थिति है यहाँ।
जी। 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 मैं एक चीज़ ये जानना चाहता हूँ, ये जो भरभुज, ए, भरभुजा है या BHARJUNA है, तो यहाँ पर आप काफ़ी वरिष्ठ हैं, काफ़ी समय से चीज़ें देख सुन रहे हैं।
BHARJUNA, हाँ,
पिछले लगभग छः पंचवर्षीय यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी सरकार में रही और दो बार CONGRESS की सत्ता रही, लेकिन उसके बावजूद ये क्षेत्र इतना पिछड़ा हुआ क्यों है?
पिछड़ा नहीं है, जो भी थोड़ी हमारी अधूरी विकास की गति थी वो हमारे माननीय जुगल किशोर बागरी जी, जी जो काफ़ी समय अस्वस्थ रहे और इसके बाद उनकी मृत्यु भी हो गई, तो उनका जो है उनके अस्वस्थता का कारण जो है इससे थोड़ा सा विकास रुका, लेकिन इस समय हमारे यहाँ जो है बहुत कुछ काम हुआ है और विकास की गति अब बहुत अच्छी है।
हम्म। जी। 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 जी।
हमारे यहाँ हायर सेकेंडरी स्कूल ये जो आठवीं तक था, तो माननीय जुगल किशोर बागरी जी हमारे जब विधायक थे उसी समय हुआ और यहाँ बहुत सारे काम हुए और भविष्य में हमारे काम जो है उसी हिसाब से चल रहे हैं हमारे, क्योंकि हमारी मध्य प्रदेश में सरकार है, हमने अपना सांसद माननीय गणेश सिंह जी को बनाया है।
जी। जी।
उन्होंने हमारे यहाँ बहुत अच्छी बिल्डिंग अभी हमको दे चुके हैं प्रयोगशाला के लिए, पचासी लाख रुपए लागत की बिल्डिंग बनी और बहुत सारे काम अभी चल रहे हैं और हमारे क्षेत्र का विकास के लिए सब हमारे जनप्रतिनिधि पूरी तरह से पूरी लगन के साथ तत्पर हैं और संगठन का काम हमारा बहुत अच्छे से चल रहा है।
इस बार के उपचुनाव में क्या लगता है कि किसका पलड़ा भारी लग रहा है, कौन जीतेगा?
हम निश्चित तौर से इस सेक्टर से तो हमेशा जीतते रहे, ये भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है और हम इस बार काफ़ी मतों से रैगांव का चुनाव जीतेंगे और जीतते आ भी रहे हैं।
जी। जी। पिछले चुनाव की तुलना में इस बार ज़्यादा मत आपको मिल रहे हैं।
हाँ, इस इस बार जो है हमारी पार्टी सबका साथ सबका विकास के लक्ष्य में चल रही है और विकास ही हमारा प्रमुख रूप से मुद्दा है और हमको पूरी आशा है हम बहुत ज़्यादा वोटों से जीतेंगे और भारी भरसक मेहनत हमारा संगठन से लेकर के बूथ का कार्यकर्ता अपनी पूरी इच्छा शक्ति के साथ मजबूती से लगा हुआ है और जन जनता जनार्दन भी भारतीय जनता पार्टी के साथ में खड़ी है।
जी। जी। हमारे साथ कुछ युवा भी हैं। कितने बार आप वोट डाल चुके हैं अभी तक?
मैं अभी ना आया ही इसमें।
अच्छा, अभी आप लोग का पहली बार ये होगा, इस बार डालेंगे?
हाँ, पहली पहली बार।
पहली बार।
तो पहली बार वोट डालेंगे, किसे चुनने का विचार है?
इस बार PRATIMA BAGRI जी को भारतीय जनता पार्टी को वोट देना है।
तो क्या कारण है कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ आपका रुझान है, क्यों उसकी तरफ जो है तो आप चुनना चाहते हैं उनको, उनके प्रत्याशी को?
वो इसलिए क्योंकि विकास वही करेंगी। CONGRESS पार्टी में भरोसा नहीं है।
तो यहाँ तो लगभग काफ़ी समय से भारतीय जनता पार्टी रही, लेकिन फिर भी ये क्षेत्र पिछड़ा है। लोगों से जब बात की जाती है गांवों में तो कहते हैं रैगांव तो गांव ही रह गया। तो अब कौन सी ऐसी उम्मीदें हैं कि अब ये शहर बन पाएगा?
अभी देखिए दो साल कोरोना की वजह से जो विकास से चल रही थी तो वो रुक गई दो साल में और नहीं तो अभी पिछड़ा अभी ऐसा नहीं है मतलब काम चालू है।
जी। जी।
अभी देवी मंदिर का भी विकास चल रहा है और स्कूल का काम हो गया जो मतलब आठवीं तक थी जो बारहवीं तक कर दी गई।
जी। जी।
और विकास अब चल रहा है धीरे धीरे।
जी।
हाँ।
बेरोजगारी का क्या आलम है? पूरे देश में बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या बनकर के उभर रही है।
बेरोज़गार जी ये बेरोज़गारी हट जाएगी विकास धीरे धीरे होंगी तो बेरोज़गारी हट जाएगी।